हलो दोस्तों आज के वीडियो में हम प्रकास के परावर्तन के नियम का प्रेक्टिकल की साहता से सत्यापन करेंगे तो आएए इस वीडियो को सुरू करते हैं देखे, practical को सुरू करने से पहले हम प्रकास के परावर्तन और परावर्तन के नीमो को समझ लेते हैं. तो चलिए पहले प्रकास के परावर्तन को समझते हैं, जब प्रकास की रण किसी चमकदार सतर पर टकरा कर उसी माध्यम में वापस लोड़ जाता है, तो यह घटना प्रकास का परावर्तन का लाता है, अब देखे इसके लिए हम एक दरपन का उपयोग करते हैं, और दरपन के एक साइड देखे होंगे आप कि चांदी का पतला पर चढ़ाय जाता है, क्योंकि चांदी एक अच्छा परावर्तक होता है, और उसकी सुर्वक्षा के लिए सामनी की और तो दरपन का कांच वाला हिस्सा हो गया, और पीछे उसके एक गाड़े कलर का पेंट कर देते हैं, तो आएए इस गटना को हम चित्र के साहता से समझते हैं, देखिए एक दरपन बना दे रहा हूं पहले मैं, यह एक दरपन हो गया, जिसको मान लीजिए हम लोग M और M' से दर्सा रहे हैं, और इसके इस सता पर चांदी का पतला परत चढ़ा दिया गया है, जिसके उपर गा पर आवर्तन की घटना होगी, देखिए इसमें जहां पर प्रकास किरणा करके टकराएगा, इस बिंदू को हम लोग माल लेते हैं, आपतन बिंदू, जहां पर आपतित किरणा करके टकराता है, देखिए यहां पर इस तरह से यह एक रेखा खीच दें, यह यह प्रकास जा रहा है यहां पर टकराया है जहां टकराता है वही बिंदू का लाता है आपतन बिंदू अब देखिए यहां से टकराने के बाद चोकि परावर्तन का घटना होना है तो जिस माध्यम में जा रहा है उसी माध्यम में वापस हो जाएगा तो इससे टकरा करके यह प्रकास की इसी माध्यम में वापस लोट आता है यह देखे यहां से ऐसे लोटने का चिन बना दिये तो जिस माध्यम से गया उसी माध्यम में लोट आया यह गटना कहलाएगा प्रकास का परावर्तन अब इस चीत्र को सोड़ा सौर पूरा कर लेते हैं देखे इसको बोलेंगे हम लोग आप्तित किरण और इसका नाम रख देते हैं A और इस बिंदु को कह देते हैं O तो A O हो गया हमारा आप्तित किरण इसी तरीके से O और इसको रख देते हैं B यह हो गया हमारा परावर्तित किरण अब इस O बिंदू से असाताप्टन बिंदू से हमें कालपनिक रेखा खीचिंगे ये अभिलंब कहलाता है और इसको दरसाद ये हम यन से और ये कहलाएगा अभिलंब अब देखिए यहाँ पे दो कोण बन गए है एक आप्टिट किरन और अभिलंब के बीच में तो इस कोण को कहते हैं हम लोग आप्टन कोण और इसको दरसाते हैं इसमालाई से इसी तरीके से इधर जो बना है अभिलंब और परावर्टिट किरन के बीच में कोण ये कहलाता है परावर्टन कोण और इसको दरसाते हैं आर से अब इसके अरहार पे हम आपतन कोण और परावर्तन कोण का परिभासा भी दे सकते हैं बहुत सरल तरीके से देखिए आपतित किरण और अभिलम के बीच बना कोण आपतन कोण कहलाता है और अभिलम और परावर्तित किरण के बीच बना कोण परावर्तन कोण का लाता है अब इसके अर्थार पे हम परावर्तन के नियम को समझते हैं देखे परावर्तन के दो नियम होते हैं पहला परावर्तन कोण सदे और आपतन कोण के बराबर होता है अर्थात कोडार बराबर कोडाई और दूसरा नियम है आप्तित किरण, परावर्तित किरण और आप्तन बिंदू पर अभिलम ये तीनो एक तल पे होते हैं हम अपने practical में आज इन ही दोनो नियमों का सत्यापन करेंगे practical में हम कागच की तल पे practical करेंगे अर्थात आप्तित किरण और भिलम और परावर्तित किरण तीनो एक तल में आ जाएंगे और दूसरा सत्यापन करेंगे यदि हम आप्तन कोड का मान जीतना लेंगे उतना ही हमारा प्रयोग में आएगा परावर्तन कोड का मान यदि ऐसा होता है तो प्रकास के परावर्तन के नियम का सत्यापन हो जाएगा तो चलिए अब हम अपने प्रेक्टिकल को सुरू करते हैं इस प्रेक्टिकल के लिए आवस्थक सामगरी में चाहिए आपको एक ड्राइंग बोर्ड, एक वाइट पेपर, दरपढ़, दरपढ़ स्टेंड, ठ्रॉम पीन और पेपर पीन और साथ ही साथ आपको एक चांदे के आउसकता होगी, एक स्केल और एक पेंसील तो सबसे पहले हम दरपढ़ को रखने के लिए एक लाइन बनाएंगे यहाँ पे हम अपना दरपढ़ को रखेंगे और इस दरपढ़ के इस हिस्से में पेंट किया हुआ है अब हम इसमें एक अभी लंब खीच लेते हैं, देखिए, यहाँ से हम नब्बे असका एक लाइन खीचते हैं, जो अभी लंब होगा अब उसके बाद हम एक आपतन कोड भी बना लेंगे चलिए हम इस प्रावर्तन के लिए आपतन कोड का मान 40 रखते हैं आप चाहे तो प्रावर्तन कोड का मान अपनी मरजी नुसार जितना चाहे उतना रख करके खीच सकते हैं तो आपको भी दरपढ़ को रखने से पहले इतना तैयारी पहले आपको करना होगा यह देखिए आपतित की रण होगा और यह हमारा आपतन कोड हो गया चिसका मान हमने 40 रखते हैं अब हम इस पेपर को पहले इस थ्रॉम पीन की सायता से फिक्स कर लेते हैं ताकि हमारा दरपढ़ और पेपर अपने इस थान से ना हिल पाए अब इसमें हम ऐसे दरपढ़ इस्टेंड में इस तरीके से फजा के दरपढ़ को इस लाइन पे हम फिक्स कर देंगे और हम दो पीनों को इस आपतन कोड़ वाले रेखा में कहीं पर भी ऐसे सीध में ले करके इनको गाड़ देते हैं देखिए दोनों पीन एक सीध में दिखाए दे रहे हैं अब हम क्या करेंगे इस एंगल से देखते हुए इधर इन दोनों पीन को दरपढ़ में देखेंगे और इधर से हम उन पीनों को ऐसे गाड़ेंगे कि पीछे के दोनों पीन ढग जाएं तो आपको इसी को ध्यान देते हुए इन पीनों को गाड़ना है चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे होगा ये ये देखे ये बाहर से पीन ऐसे दिखाए दे रहे हैं और हमको ऐसे ही इस दिखा में पीन गाड़ना है जो कि पीछे वाले दोनों पीन को ढग दे तो देखे हम इसके आसपास इस तरीके से इसे पीन गाड़ेंगे और ये पीन पीछे के बाकी दोनों पीनों को ढग देगा आप इसको देखे इस तरीके से पीछे के दोनों पीन आपको नहीं दिखाए दे रहे होंगे अब हमको एक पीन और गाड़ना है और ये पीन इस पीन को भी ढग देगा ऐसे इस तरह से यदि हम पीन गाड़ेंगे तो एक पीन सामने का पीछे के सभी पीनों अर्था तीनों पीनों को ढग देगा तो हम विशेश रूप से इन पीन के इस आधार हिस्से को देखेंगे देखें यहाँ पर को और यदि ये हिस्सा बाकि सभी पीनों को ढग दिया है तब हमारा प्रिक्टिकल सही हो रहा है और यदि इसको आप ऐसे देखें तो ये आपके सभी पीन देखें अलग-अलग दिखाए दे रहे हैं अब हम इस दरपण को हटा लेते हैं और सावधानी पूरवक हम इन पीनों को निकालते जाएंगे और वहाँ पे उनके अस्थान पे जहां से हम पीन निकाले हैं वहाँ पे हम ऐसे गोल गहरा करते जाएंगे इस तरह से देखिए अब हम इन दोनों बिंदूओं को बिलाते हुए इस तरीके से एक लाइन खीच देते हैं ये हमारा परावर्तित की रण हो गया अब हम इस चांदा को रखके इस परावर्तन कोण के मान को नाप लेते हैं देखे जितना मान हमने आपतन कोण का रखा था उतना ही मान परावर्तन कोड का भी प्राप्त हुआ इसमें हमने 40 अंस लिया था और यहां पर भी ये 40 अंस ही प्राप्त हो रहा है और अब हम इसका नाम लिख लेते हैं ये होगा आप्तित की रण ये हो जाएगा अभी लंब और ये हो जाएगा परावर्तित किरण देखिए इसको हम लेजर लाइट की साहता से भी चेक कर सकते हैं यदि हम आपतित किरण के उपर से लेजर को भेजते हैं तो वह परावर्तित हो करके परावर्तित किरणों के उपर प्राप्त होता है तो इस तरह से जब हमने आप्तित की रण, परावर्तित की रण और अभिलम को एक ही तल में रखा, अर्थात कावेच के तल में रखा, तो हमारा जो परावर्तन कोण का मान है, ये आप्तन कोण के मान के बराबर प्राप्त हुआ, तो यही दोनों परावर्तन के नियम हैं, और हमने इस प्रयोक के द्वारा ये सिद्ध कर दिया कि परावर्तन का नियम सत्य है तो दोस्तों इस तरीके से आप इस प्रैक्टिकल की साहता से परावर्तन के नियम का सत्यापन कर सकते हैं और साथी साथ आप प्रावर्तन को और प्रावर्तन के नीमों को भी अच्छी तरह से समझ गए होंगे यदि यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये होंगे तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ सेयर कीजिए